श्री सद्गुरु महाराज की जय। संत सद्गुरु महर्षि मेँहीँ परमहंस जी महाराज की शिक्षाप्रद कहानियाँ। श्रुत लेखक महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज। जहाँ रहो जाँच करो। हम लोगों की राजधानी दिल्ली है। इसका पहला नाम था इंद्रप्रस्थ। उसी के नज़दीक में हस्तिनापुर राजधानी थी। वहाँ राजा कुरु रहते थे। राजा होते हुए भी खेती के लिए अपनी ज़मीन रखते थे, जिसको आज कुरुक्षेत्र कहते हैं। पहले यह रीति थी कि छह मन उपजे तो एक मन राजा को कर के रूप में दे दो। राजा कुरु इस कर को अपने निजी पालन पोषण के काम में नहीं लाते थे, स्वयं निज खेत उपजा कर खाते थे। धृतराष्ट्र जन्मांध थे, इसलिए उनके छोटे भाई पांडु ही राजा हुए। धृतराष्ट्र के सौ पुत्र थे, वे कौरव कहलाते थे, और पांडु के पांच पुत्र थे, वे पांडव कहलाते थे। कौरवों में सबसे बड़े दुर्योधन और पांडवों में युधिष्ठिर थे, और वे दुर्योधन से भी बड़े थे। बचपन से कौरव पांडवों से ईर्ष्या करने लग गए थे। बड़ा होने पर उनका यह भाव और बढ़ गया। वे नहीं चाहते थे कि युधिष्ठिर राजा बने, इसलिए उन्होंने षड्यंत्र रचकर पांडवों को मारने का उपाय सोचा। दुर्योधन ने विचारा कि युधिष्ठिर धर्म प्रिय हैं, उनके सामने काशी की प्रशंसा बारंबार की जाए तो वह काशी जाना अवश्य चाहेंगे। इधर दुर्योधन ने अपने मंत्री को काशी भेजकर एक ऐसा मकान बनवाने के लिए कहा कि जो देखने में बहुत ही सुंदर हो, किंतु जरा सी आग छुआते ही वह तुरंत जलकर भस्मीभूत हो जाए। यह मंत्री काशी जाकर लाह, बारूद, चर्बी, घी आदि चीज़ों को मिलवाकर घर बनवाने लगा। इसके बाद जब जब युधिष्ठिर राज्यसभा में आते, तब तब सभा के लोग काशी की प्रशंसा करते करने लगते। बहुत बार काशी की महिमा सुनने से युधिष्ठिर के मन में हुआ, ये लोग हम लोगों को काशी भेजना चाहते हैं। इसलिए एक दिन युधिष्ठिर ने वृद्ध धृतराष्ट्र के पास जाकर कहा, हम लोगों की इच्छा होती है कि एक बार काशी देखें। धृतराष्ट्र ने कहा, बहुत अच्छा, जाओ। एक दिन पांडव लोग माता कुंती के साथ काशी के लिए चल पड़े। चलते समय विदुर ने कहा, जहाँ कहीं रहना उस घर को अच्छी तरह जांच कर रहना, उधर काशी में मकान बनकर तैयार था। वहाँ जाने पर मंत्री ने पांडवों का बहुत आदर सत्कार कर उस मकान में वासा दिया। पांडव लोग उस घर में चले गए। युधिष्ठिर ने भीम से कहा, भाई भीम, तुम्हारी घ्राण शक्ति बहुत तेज है, जांच कर देखो कि यह घर किस चीज़ का बना हुआ है। सूंघ कर, ठोंक कर सब तरह से जांच करो। भीम ने घूम फिर कर घर को अच्छी तरह जांच कर देख लिया। बोला, भाई साहब, यह मकान तो अग्निमय है, इसमें आग छुलाने भर की देर है, जलते कोई देर नहीं लगेगी। इस घर में रहना तो मौत के घर में रहना है। युधिष्ठिर ने कहा, घबराने की बात नहीं। अच्छा, और भी कुछ देखा? भीम ने कहा, एक खंभे के नीचे खोखला जैसा मालूम होता है। युधिष्ठिर ने कहा, ठीक है, इसमें सब सावधानी से रहो। दिन में वे पांचों भाई पांडव शिकार खेलने के बहाने जंगल जाते और वहां जंगल होकर निकलने का मार्ग भी ढूंढा करते थे। दुर्योधन का मंत्री उस लाह गृह के फाटक पर बहुत से हथियारों को लेकर सोता था, इस उद्देश्य से कि जिस दिन इस घर में आग लगाई जाएगी और इस द्वार होकर पांडव भाग लोग भागेंगे तो इन हथियारों से उन लोगों का काम तमाम कर दिया जाएगा। गुप्तचर के द्वारा युधिष्ठिर को मालूम हुआ कि अमुक तिथि की रात इस घर में आग लगाई जाएगी। उस तिथि की रात को पहले ही युधिष्ठिर घर के खंभे को तोड़वाकर माता कुंती सहित पांचों भाई पांडव सुरंग होकर बाहर निकल आए। पीछे से उस घर में आग लगा दी। मंत्री उसी घर में जलकर मर गया। इधर गंगा में नाव पर पार होकर वे लोग जंगल में प्रवेश कर गए। इस कथा से शिक्षा मिलती है कि जहाँ कहीं रहो वहाँ अच्छी तरह जांच कर रहो। अब विचारिए, हम लोग कहाँ हैं? जहाँ हम हैं वह रहने काबिल है कि नहीं? पांडवों ने जांचा तो उनके रहने काबिल नहीं था। हम भी जांचें कि यह संसार रहने योग्य है कि नहीं। सारा संसार काशी है। कल्याणकारी शिव या ब्रह्म का राज्य सब जगह है। एक एक शरीर में जो हम लोग रहते हैं, यह रहने के काबिल है कि नहीं? यदि नहीं रहने के काबिल है तो पांडव की तरह भाग चलिए, यदि रहने के काबिल है तो रहिए। महर्षि मेँहीँ सत्संग सुधा सागर प्रथम भाग पृष्ठ 441। श्री सदगुरु महाराज की जय।